वेरी गुड मॉर्निंग, कैसे हैं सभी लोग? देखिए, एल्डिहाइड कीटोन में आपने पढ़ा होगा कि BENZALDEHYDE FEHLING test नहीं देता, जबकि BENZALDEHYDE टॉलेंस test देता है। अब इसका रट्टाफिकेशन, ट्रिक्स सब कुछ करके देख लिया, लेकिन एग्जामिनेशन में कहीं ना कहीं गड़बड़ हो जाता है। तो चलिए पहले मैं आपको रटाता हूँ टॉलेंस फेलिंग्स के बारे में छोटा सा, और फिर इसका रीज़न देता हूँ। देखिए, दुनिया के सारे एल्डिहाइड टॉलेंस test तो देते हैं, राइट, लेकिन एरोमेटिक एल्डिहाइड जिसमें बेंजीन से डायरेक्टली सी एच ओ लगा हो, ऐसे एरोमेटिक लाइक BENZALDEHYDE, वो फेलिंग्स बेनेडिक्ट्स नहीं देते। तो पहले तो याद रखो, बेन जल में डिहाइड हो गया, बेंच बेंच जल में डिहाइड हो गया। टीटी तो खेलता है लेकिन एफटी नहीं खेलता, बैटिंग भी नहीं करता। अब इसका रीज़न देखिए। देखिए, टॉलेंस test में ए जी प्लस यूज़ करते हैं और फेलिंग्स test में सी you two plus use करते हैं। अब आप बताइए कि कौन महंगा है, कॉस्टली कौन है, चांदी या कॉपर? सर डेफिनेटली, अ, चांदी महंगी है, सिल्वर महंगा है। तो देखिए, ए जी प्लस से ए जी बनने की प्रोसेस ज़्यादा, अ, standard reduction potential value A G plus का ज़्यादा है, प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, मतलब तमन्नाएं ज़्यादा है, हसरतें ज़्यादा है, क्योंकि चांदी चांदी फॉर्म में रहना चाहती है, कॉपर भी रहना चाहता है, लेकिन ज़्यादा कौन अपने खुद के एलिमेंटल फॉर्म में रहने की प्रोबेबिलिटी शो करता है, that is silver. तो कौन ईजिली एक इलेक्ट्रॉन स्नैच करेगा? अच्छा, एक ही इलेक्ट्रॉन स्नैच करने के ए जी प्लस से ए जी बनेगा और सी you two plus से सी you single plus बनेगा। क्यूप्रिक ऑक्साइड क्यूप्रस ऑक्साइड में चेंज होता है, जिसका कि रेड कलर आता है। मेरे तो एग्जामिनेशन में यही क्वेश्चन गलत हो जाता था कि कलर रेड जो आता है फेलिंग्स में वो किसका आता है, क्यूप्रिक ऑक्साइड या क्यूप्रस, वो भी रट्टा मारता था मैं, सभी यही करते थे। बट यहाँ पे ब्रेन यूज़ करना है या रट्टा नहीं मारना है कि ए जी प्लस एक इलेक्ट्रॉन ईजिली लेगा या सी you two plus एक इलेक्ट्रॉन ईजिली लेगा। डेफिनेटली ए जी प्लस एक इलेक्ट्रॉन ईजिली लेगा, so it is better oxidising agent as compare to C U two plus. हालांकि दोनों ही माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स हैं, मोआ है mild oxidising agent because they cannot oxidise ketones. अगर आप कहेंगे कोई कीटोन ऑक्सीडाइज हो रहा है अल्फा हाइड्रोक्सी लाइक फ्रक्टोज, तो वो एल्डिहाइड में कन्वर्ट होगा, Lowry de Bruyn Brand Bekenstein rearrangement से उसका टॉटोमेरिज्म होगा, वो सी एच ओ में आएगा, जस्ट लाइक फ्रक्टोज पहले ग्लूकोज एंड मैनोस में कन्वर्ट होगा ड्यू टू टॉटोमराइजेशन, दो बार टॉटोमराइजेशन होगी थ्रू इन डायोल फॉर्मेशन। तो मैं क्या बोल रहा हूँ कि दोनों ही माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, बट उनमें भी ज़्यादा दम कौन शो करता है? ए जी प्लस। तो बहुत सिंपल सी बात है, दिस इज़ द रीज़न। तो आई होप आपको ये बात समझ में आ गई होगी। तो टॉलेंस FEHLINGS रिएक्शन जो दी हुई है आपके एनसीईआरटी में, क्योंकि यहाँ पे देखिए बेसिक मीडियम इन्वॉल्व होता तो दे विल शो टॉटोमराइजेशन। तो इसको ध्यान रखें आप और इसका फ़ायदा उठाएँ, राइट। ऑल द बेस्ट। जहाँ भी कलर आता है लाइक आयोडोफॉर्म test, इन चीज़ों को भूलना नहीं है। और एक और चीज़ बता दूँ, एल्डोल और कैनिजारो के लिए ध्यान रखना कि आपके पास जो एल्डिहाइड है उसमें अल्फा हाइड्रोजन अगर दो हैं, एनसीईआरटी देखिए बड़ी स्मार्ट है, उसने हेडिंग डाली है एल्डोल कंडेंसेशन और उसने एल्डोल फॉर्मेशन के लिए बोला है कि at least one alpha hydrogen is required. तो बच्चा सोचता है एल्डोल कंडेंसेशन के लिए at least one alpha hydrogen is required. No, for aldol condensation at least two alpha hydrogen are required, one for formation and one for condensation, right. और अगर कंसनट्रेटेड अल्कली है तो वहाँ पे न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन होगी OH की, तो वो कैनिजारो रिएक्शन शो करेगा अगर अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, क्योंकि हम एसिड बेस रिएक्शन को प्रेफरेंस देते हैं as compare to electrophile nucleophile, because that is fast reaction. What, which one? Acid base. तो अगर किसी भी एल्डिहाइड के पास, कीटोन के पास अल्फा हाइड्रोजन है तो देन डू एल्डोल कंडेंसेशन, और नहीं है तो देन डू कैनिजारो रिएक्शन, क्योंकि aldol proceeds through acid base neutralisation, right. और हैलोफॉर्म test को याद रखिएगा क्योंकि यहाँ पे कलर आता है। सो ऑल द बेस्ट, फिर मिलेंगे पढ़ते पढ़ते।